नमस्कार दोस्तों टेक्निटी प्रो में आपको फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप फाइफ बजट एंड्रोइड स्मार्टफोन के बारे में जो आप पर्चेस कर सकते हैं अगर आपका बजट 15,000 या फिर उसके आसपास हुआ तो चलिए लेट स्टार्ट तो यहाँ पर पहला फॉन जो है वह लिनोवो का जेट टू प्लस यहाँ पर आपको देखने को मिलता है स्नेप दगन 820 का प्रोसेसर साथी साथ 3GB का रैम और 32GB का इंटर्नल स्टोरेज यहाँ पर कैमरा की बात कर तो 13 मेगापिक्सल रेयर कैमरा औ आपको देखने को मिल जाता है साथी साथ दिस्प्ले की बात करते हैं फाइव इंच की फुल एजडी दिस्प्ले आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर प्राइस जो रखी है लिनोवो ने काफी इंट्रेस्टिंग है वह 14,999 यानि कि आल्मोस से 15,000 रुपीज के अ आपको बात पर आप देखने को मिल जाता है और आपको इंट्रेश की बात करें तो रिएर केमरा जो हैं आपको मिलता है 16 Megapixel का और Internal Camera जो है उपको मिलता है 8 Megapixel Van साथ ही साथ आपको बहुत ही इंट्रेस्टिंग फीचर फास्ट चार्जिंग आपर देखने को मिल जाती है तो तीसरे फोन की बात करें तो यहाँ पर वह शाओमी का रिड्मी नोट 4 यह इसमें आपको हायर भेरियर में 64GB का इंटर्नल स्टोरिज देखने को मिलता है और साथ ही साथ 3GB का RAM भी आपको यहाँ पर मिल जाता है कैमरा की बात करें तो 13MP का रेर कैमरा और 5MP का फ्रन फेसिंग कैमरा आपको देखने को मिल जाता है अपर प्रोसेसर जो दिया है वो है Mediatek का Helio X20 का प्रोसेसर है और साथ इसार काफी अच्छी स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाते हैं प्राइजिंग यहाँ पर काफी इंट्रेस्टिंग प्राइजिंग है वह 14,999 की जो की है और मुस्ट से 15,000 चौथ है फोन की बात करें तो यहाँ पर वह हुआय का Honor 6X इसमें भी आपको 5.5 इंच का फूल एज़ी डिस्प्लेइ देखने को मिल जाता है 64GB का इंटर्नल और 3GB का रेम आपको यहाँ पर देखने को मिलता है केमरा की बात करें तो रेर केमरे है पर आपको 2 मिलता है एक है 12MP और एक 2MP का और फ्राइज की बात करें तो 8MP का फ्राइज को आपको मिल जाता है प्रोसेसर जो मिलता है आपको मिलता हैron एका अपना हाउई सीलिकॉन कीरीन 655 जो की एक Lecture CPU है और Cortex A53 based है कि लोवर फेरियन की प्राइस वह फी 15,000 रुपीज के अंडर है आखिर में जो फोन है वह है Motorola का Moto G4 Plus यहाँ पर भी आपको 5.5 इंच की Full HD दिस्प्लेय देखने को मिल जाती है 32 GB के इंटरनेल आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं और 3 GB का RAM आपको उसके साथ मिल जाता है अबर कैमरा की बात करें तो 16 Megapixel का Rare Camera और 5 Megapixel का Front Camera आपको देखने को मिल जाता है प्रोसेसर जो मिलते हैं आपको मिलता है आपर Snap Dragon का 6 है 17 जो कि एक Octa-Core CPU है और साथ ही साथ यहाँ पर आपको Turbo Charging का Option भी मिल जाता है फोन भी आपको 15,000 रुपीज के अंदर मिल जाएगा तो दोस्तों यह थे मेरे Opinion 15,000 रुपीज के अंदर के Budget Smartphones के बारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए वीडियो को शेर कीजिए और सेनल को सक्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूल यागए कि मैं रोज आपके लिए ऐसे वीडियोस लेके आता रहता हूँ And finally, thanks for watching